A very warm welcome to all the student of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी library science से B L S, C L S, M L S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी लेक्चर का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो स्टूडेंट इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं BLIE 229, जिसके इम्पॉर्टेंट जो ऑल इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स है जो आपके एग्ज़ाम प्रोस्पेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है, उसका ये थर्ड लेक्चर है। हमने ऑलरेडी तीन लेक्चर आपका कवर करा दिया है, जिसमें तो अगर आप फर्स्ट लेक्चर कर लेते हैं जिसमें हमने इम्पॉर्टेंट जो all important question, short question हो गया और लॉन्ग क्वेश्चन हो गया, उसका लिस्ट पूरा प्रोवाइड किया है। तो अगर आपने वो वाला कर लिया, प्लस जो सेकंड वीडियो हमने कवर किया है जिसमें हमने ऑल इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं कि कौन-कौन से इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिसको आप कवर कर सकते हैं। अगर आप क्वेश्चन से नहीं पढ़ रहे हैं तो वो कर सकते हैं, दोनों कर लिया तो फिर तो क्या ही कहना। और थर्ड ये वाला लेक्चर जिसमें हम इसके अलावा जो टॉपिक लेके आए हैं जो कि और क्वेश्चन भी लेके आए हैं जो कि फ्रीक्वेंट आस्क होते हैं, तो आ, वो इसमें हम कवर कराएंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ करके ये तीनों लेक्चर को अच्छे से आप कवर करें और फिर देखें आपको एग्ज़ाम में कहीं भी एक क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो बाहर से आएगा। बट वही है कि आपको अच्छे से करना होगा। बताने के लिए तो हम बता देते हैं, बट आप लोग ऐसा रिले करते हैं कि हाँ हमने तो सारे पढ़ लिया और at the end of the day आपको एग्ज़ाम में ब्लैंक हो जाते हैं। तो पढ़ना आपको है, बताना हम बता हम रहे हैं। तो हाँ, और एक और बात कि लास्ट वीडियो में बताया था कि अगर आप किसी भी टॉपिक में, हम अभी जो बता रहे हैं इनमें से किसी भी टॉपिक पे आपको समझ में नहीं आ रहा, कोई भी दिक्कत आ रही है, आपको उससे रिलेटेड वीडियो चाहिए, थ्योरी लेक्चर चाहिए, तो हम आप कमेंट करें, हम वो लेक्चर भी लेके आएंगे। तो इसमें ब्लॉक वन एंड ब्लॉक टू दोनों से रिलेटेड हम क्वेश्चन लेके आए हैं। तो ब्लॉक वन है Library Automation एंड ब्लॉक टू है डिजिटलाइजेशन एंड डिजिटल लाइब्रेरी। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो बनता है वो ऑटोमेटेड लाइब्रेरी सिस्टम से बनता है, step of Library Automation, integrated library system. तो इनसे जो है क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। डिजिटल लाइब्रेरी, इंटीग्रेटेड लाइब्रेरी से रिलेटेड यहाँ पे डिस्टिंग्विश ऐसा करके आएगा Library Automation. तो क्वेश्चन देखिए यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है distinguish between Library Automation and integrated library system, very important.
सेकेंड है व्हाट आर द फाइव जो एजेस है Library Automation का एक्सप्लेन करना है, इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। और नेक्स्ट टॉपिक है basic housekeeping operation, very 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 important topic. Acquisition, processing, use and maintenance, ये बेसिक हाउसकीपिंग प्रोसेस होते हैं, इसको आपको एक्सप्लेन करना है। और आंसर लिखने से पहले आपको दो लाइन में इंट्रोडक्शन देना है हेडिंग के साथ। उसके बाद आपको जैसे बेसिक हाउसकीपिंग ऑपरेशन का क्वेश्चन आता है, तब उसके बाद आपको बेसिक हाउसकीपिंग ऑपरेशन से related acquisition, processing, use, maintenance ये लिखना है। और लास्ट में आपको दो लाइन या तीन लाइन में आपको कंक्लूजन लिखना है और हेडिंग के साथ। तब आप देखना आपके कितने अच्छे नंबर आते हैं। उसके बाद automated versus digital library system, very important topic. Cloud based library system, ये भी बहुत आता है, हर बार रिपीटेड है ये। इंफॉर्मेशन मैशअप वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद automate automation of workflow, OPAC, online public access catalogue, union catalogue, inter library loan, very important topics. ये सारे ही इंपॉर्टेंट है, आपसे रिक्वेस्ट है सारे ही करें और किसी भी में दिक्कत आए तो कमेंट ज़रूर करें। उसके अलावा open source software, commercial software, इनके बीच में अंतर आता है। तो ओपन सॉफ्टवेयर में दो इंपॉर्टेंट है, कोहा एवरग्रीन और कमर्शियल में लिप्से वर्च virtual I L S, fire FireWire हो गया, एल आई एस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा इसमें है A B D A B C D, ई ग्रंथालय, शॉर्ट नोट आता है ई ग्रंथालय पे। क्वेश्चन इसमें आते हैं enumerate features of fifth generation of I L S. Fifth generation जो आई एल एस है उसके फीचर्स आपको बताना है। What is an open source I L S, let's list some major जो ओपन सोर्स सोर्स I L S होता है। तो ओपन सोर्स आई एल एस ही है, यहाँ पे देखिए ओपन सोर्स जो सॉफ्टवेयर पैकेजेस है, एवरग्रीन, कोहा, ये सब है। फिर web two point two point zero features, new gen lab, very important web two point zero features. फिर open source software in library की बात करें तो इसमें ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, LAMP architecture, LAMP component, open source software, automated library system, digital library system, ये सारे इंपॉर्टेंट है। ये मान के चले पूरा जो आपका ब्लॉक वन है एंड ब्लॉक टू है उससे हमने जस्ट निकाल के आप लोगों को बता रहे हैं। फिर types of library, digital library की बात करें तो अर्ली डिजिटल लाइब्रेरी जिसमें एलेनॉर जो गुटनबर्ग है, ये अर्ली डिजिटल लाइब्रेरी के टाइप्स हैं। वीडियो डिजिटलाइजेशन, ऑडियो डिजिटलाइजेशन, उसके अलावा file format and content creation, D space, digital preservation, technical features, तो इनसे भी शॉर्ट नोट आते हैं।
अब देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर एग्ज़ाम की बात करें तो फोर नंबर के जो चार नंबर के जो क्वेश्चन होते हैं वो इनमें से आपके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं आने के। Information mashup, advantages of digital library, video digitalization, information mashup, LAMP component, new gen lab, ILS, step in library automation, e Granthalaya, evergreen ILS, enhance feature of Koha and OPAC. Very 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 important. इनको आप अच्छे से कर लें क्योंकि ये रिपीटेड एवरग्रीन क्वेश्चन है। उसके अलावा जो पाँच नंबर के क्वेश्चन आते हैं वो है, पहला है discuss the trend in library automation. Library automation में जो ट्रेंड है इसको आपको डिस्कस करना है। What is serial control, serial control क्या है, enhance sorry enumerate activities in serial control में जो एक्टिविटीज़ आती हैं उनको बताना है। Discuss the workflow of automated circulation, automated circulation का वर्कफ्लो का डिस्कस करना है। डिस्कस द जो फंक्शनल जो फीचर होता है and the meta data in D space. Describe the major and the special feature of evergreen. Evergreen के जो मेजर एंड स्पेशल फीचर है वो यहाँ पे डिस्क्राइब करना है। तो ये कुछ क्वेश्चन हैं जो आपके एग्ज़ाम में आ, आएंगे। मैं आपको बता रहा हूँ कि वन वन और द अदर क्वेश्चन जो है, अगर मैं यहाँ पे पांच क्वेश्चन हमने आपको बताया है तो तीन क्वेश्चन तो आप मान के चले कि आएंगे ही आएंगे। ये बहुत ही मतलब उन लोगों के फेवरेट क्वेश्चन है। तो इसी के साथ इस लेक्चर को भी हम यहाँ पे समाप्त करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी लेक्चर का जो नोटिफिकेशन है वो पहुंच सके। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।